हेलो एनिमे लवर्स, स्वागत है आपका एनिमेटिफाई एनिमेशन Explained चैनल पर। और आज हम शुरू करने वाले हैं एक कमाल के नए एनिमे को जिसका नाम है Solo Leveling. तो चलिए जानते हैं इसकी कहानी को बिना किसी देरी के एपिसोड नंबर एक के साथ। एपिसोड की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि करीब 10 साल पहले इस दुनिया में अचानक ही कुछ पोर्टल्स खुलना शुरू हो गए। इन पोर्टल्स में कुछ मॉन्स्टर्स और जादुई राक्षस रहते हैं जिन पर आम इंसानी हथियारों का कोई असर नहीं होता। सिर्फ वही लोग इनसे लड़ सकते हैं जिनकी जादुई शक्ति जाग गई हो। ऐसे लोगों को हंटर्स कहा जाता है। इन हंटर्स को उनकी मैजिकल पावर्स के हिसाब से रैंक्स मिलती हैं, जैसे ए बी सी डी। सबसे शक्तिशाली हंटर्स एस रैंक के होते हैं और सबसे कमजोर ई रैंक में। लेकिन एक बार जादुई शक्ति जागने के बाद हंटर्स उसे और ज्यादा डेवलप नहीं कर सकते। हमें तीन साल पहले का एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें एक आइलैंड पर कुछ हंटर्स एंट जैसे मॉन्स्टर्स से लड़ रहे थे, लेकिन एंट्स इन हंटर्स पर भारी पड़ रही थी क्योंकि ये लो रैंक हंटर्स थे। इनमें एक हंटर्स मर ही गया था, लेकिन तभी यहाँ पर तीन एस रैंक के हंटर्स आ जाते हैं और आसानी से इन एंट्स से लड़ने लगते हैं। ड्यूंग नाम का आदमी हीलिंग मैजिक का यूज कर घायल हंटर्स को ठीक करने की कोशिश करता है। तभी यहाँ पर एक वाइट एंट आ जाता है जिसे ये लोग इन मॉन्स्टर्स का लीडर समझते हैं क्योंकि ये रेड एंट्स के मुकाबले ज्यादा पावरफुल है और ये दोनों मिलकर उसे आराम से मार देते हैं। तभी यहाँ पर और भी ज्यादा वाइट एंट्स आने लगती हैं और एस रैंक के हंटर्स उनसे भी लड़ने को तैयार थे। दूसरी तरफ शहर में भी ढेर सारे एंट्स की आर्मी ने अटैक कर दिया था और उन्हें रोकने के लिए हंटर्स की सेना भी तैनात थी। मिस्टर चोई नाम का हंटर अपनी फायर पावर से इन पर अटैक करता है, जिससे रेड एंट्स तो मर जाती हैं लेकिन वाइट एंट्स को कुछ नहीं होता। इसके बाद बाकी हंटर्स भी हमला कर देते हैं और फिर कहानी प्रेजेंट में आ जाती है। एक कंस्ट्रक्शन साइट के पास एक पोर्टल या डंजन ओपन होता है जिसके मॉन्स्टर्स को मारने के लिए कुछ हंटर्स को बुलाया जाता है। इनमें पार्क नाम का एक हंटर होता है और पार्क पूछता है कि ये लड़का कौन है और क्या ये बहुत पावरफुल है जो सब लोग इसे देखकर खुश हैं, जिस पर किम नाम का हंटर बताता है कि बात असल में बिल्कुल ओपोजिट है।
जिनवू को दुनिया का सबसे कमजोर Hunter माना जाता है। ये तो एक ई रैंक के डंजन में भी घायल होकर हॉस्पिटल में भर्ती हो गया था। जिनवू सबसे कमजोर Hunter है, तो अगर इसे इस मिशन पर बुलाया गया है तो ये मिशन बहुत आसान होगा। इसलिए सब जिनवू को देखकर खुश थे और जिनवू ने ये सारी बातें सुन ली थी, लेकिन वो भी जानता था कि ये सब सच है। जिनवू को यहाँ जूही नाम की एक Hunter मिलती है, जिसके साथ वो पहले भी मिशन पर जा चुका है। जूही एक हीलर है और वो सच में जिनवू की केयर करती है। जिनवू उसे बताता है कि पिछले ई रैंक मिशन में वो अकेला बुरी तरह घायल हो गया था और उनकी टीम में कोई हीलर भी नहीं था, क्योंकि उसके अलावा बाकी सब हाई रैंक हंटर्स थे, क्योंकि यहाँ मौजूद सभी लोगों में वो सबसे हाई रैंक का है। इसके बाद सभी एक एक करके पोर्टल के अंदर जाने लगते हैं। जिनवू अपना हथियार निकालता है, जो कि एक छोटा सा चाकू था। जिनवू काफी गरीब है तो वो इससे महंगा हथियार नहीं खरीद सकता। इसके बाद जिनवू भी पोर्टल में एंटर कर लेता है। दूसरी तरफ हम Hunter एसोसिएशन के प्रेसिडेंट गो को देखते हैं, जो कि गवर्नमेंट के साथ एक मीटिंग करके आया था। गवर्नमेंट चाहती थी कि डंजन से मिलने वाले क्रिस्टल्स उन्हें दे दिए जाएं। असल में उन मॉन्स्टर्स को मारने पर कुछ क्रिस्टल्स मिलते हैं जिन्हें मैजिक जेम्स कहा जाता है, और हंटर्स इनको ही बेचकर पैसे कमाते हैं। इधर जिनवू ने एक मॉन्स्टर को मार दिया था। अब हाई रैंक मॉन्स्टर्स को मारने से और भी ज्यादा कीमती जेम्स मिलते हैं, जिनसे ये लोग और पावरफुल हथियार बनाते हैं ताकि और भी ताकतवर मॉन्स्टर्स को मारा जा सके। हालांकि डंजन में खुदाई करने से माना क्रिस्टल्स भी मिलते हैं, लेकिन वो मैजिक जेम्स जितने पावरफुल नहीं होते। लेकिन गवर्नमेंट इन जेम्स का इस्तेमाल एक नई एनर्जी सोर्स की तरह करना चाहती है, क्योंकि ये बाकी पावर सोर्सेज जैसे न्यूक्लियर पावर, वाइंड पावर या सोलर पावर से काफी ज्यादा सेफ और सस्ते हैं और इनसे ज्यादा पोल्यूशन भी नहीं होगा। अभी गवर्नमेंट इसी रिसर्च में लगी है कि वो माना क्रिस्टल और मैजिक जेम्स का यूज कर इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट करें। इधर डंजन के अंदर हंटर्स ने सभी मॉन्स्टर्स को मार दिया था और उनका मिशन पूरा हो गया था, लेकिन उन्हें यहाँ पर ज्यादा जेम्स या माना क्रिस्टल नहीं मिले थे, जिनसे इनकी ज्यादा कमाई नहीं होगी। जिनवू के पास तो बस एक ई रैंक जेम था जो कि बहुत सस्ता है। जूही जिनवू से पूछती है कि वो आखिर Hunter बना ही क्यों, क्योंकि इस तरह तो वो जल्द ही किसी दिन मारा जाएगा। तभी इन लोगों को यहाँ पर एक सुरंग दिखाई देती है, यानी कि इस डंजन के अंदर भी एक डंजन है, जो कि काफी अजीब बात थी। कैप्टन बताता है कि उन्हें इसके बारे में Hunter एसोसिएशन को बता देना चाहिए, लेकिन बाकी हंटर्स कहते हैं कि उन्हें इस सुरंग में जाके बाकी मॉन्स्टर्स को भी मारना चाहिए, जिससे इन्हें और ज्यादा जेम्स मिल सकें।
और वैसे भी ये डी रैंक का डंजन होगा तो उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। अब कैप्टन सभी से वोट लेता है कि उन्हें अंदर जाना चाहिए या नहीं। आधे लोग इसके लिए हाँ करते हैं, जिससे वोट टाई हो जाता है। अब सिर्फ जिनवू का वोट ही बचा था। जिनवू के फादर लापता थे और उसकी फैमिली में कमाने वाला वो अकेला है। उसकी माँ हमेशा बीमार रहती है और उसकी बहन को कॉलेज जाना है। इन सब चीजों के लिए ही जिनवू इतना जानलेवा काम करता है और वो भी सुरंग में जाने के लिए हाँ कर देता है। हंटर्स एसोसिएशन में भर्ती होने के लिए पहले इन्हें एक टेस्ट देना होता है, जिससे इनकी मैजिकल पावर्स के बारे में पता चलता है और फिर उसी के हिसाब से इन हंटर्स को रैंक दी जाती है। फिर अलग अलग कंपनीज इन हंटर्स को हायर करती हैं। इन कंपनीज को गिल्ड कहा जाता है। मिस्टर चोई भी हंटर्स गिल्ड का मास्टर है और वो अपने आदमी से कहता है कि टैलेंट्स देखकर ही वो हंटर्स को हायर करें, चाहे उनका एज या जेंडर कुछ भी हो। उनके गिल्ड में चाहीन नाम की एक हंटर बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड है। इसके बाद हम देखते हैं कि दो चोर एक लड़की का पर्स चुरा के भाग रहे थे। अचानक ही उनके सामने एक लड़की आ जाती है जो और कोई नहीं बल्कि चाहीन थी और ये एक एस रैंक की हंटर है। चाहीन हवा में उछल कर उन चोरों से वो पर्स छीन लेती है और चोरों का एक्सीडेंट हो जाता है। चाहीन काफी सुंदर और फेमस थी। जल्दी उसके आसपास लोगों की भीड़ जमा हो जाती है और सभी उसकी तारीफ करने लगते हैं। इससे चाहीन काफी शर्मा जाती है और वहां से उछलते हुए चली जाती है। शायद चाहीन की पावर्स यही थी कि वो काफी ऊंचाई तक कूद सकती है। खैर, इधर हंटर्स गुफा में चलते जा रहे थे।
कहीं मुझसे नाराज
जिनवू जूही से माफी मांगता है क्योंकि उसकी वजह से जूही को भी अंदर आना पड़ा। जूही उसे काफी डांट लगाती है क्योंकि अभी वो मरते मरते बचा है और फिर भी उसने एक और डंजन में जाने के लिए हाँ कर दी। अगर टीम में कोई हीलर ना हो तो जिनवू का जिंदा बचना नामुमकिन है और हंटर बनना एक काफी रिस्की काम है, भले ही ये कितने मिशंस भी कंप्लीट कर ले, लेकिन इन्हें हमेशा चौकन्ना रहना चाहिए।
ये बात सच है कि
जिंदा रहने के लिए यही सबसे इम्पोर्टेंट है। दरवाजा खोलकर ये लोग एक बड़े से कमरे में आते हैं। कमरे के बीच में किसी तरह का मैजिक सर्कल बना हुआ था और एक पुतले के ऊपर कुछ लिखा हुआ था। कैप्टन पढ़ता है कि इस जगह का नाम कार्टेनॉन टेम्पल है।
और यहाँ आए लोगों को पहले गॉड की पूजा करनी चाहिए, फिर गॉड की तारीफ करना चाहिए, और जो लोग इस बात को नहीं मानेंगे वो यहाँ से जिंदा वापस नहीं जा सकते। तभी जूही जिनवू से डरते हुए कहती है कि उसने एक स्टैचू की आंखें हिलती हुई देखी है। तभी इस कमरे का दरवाजा अपने आप बंद हो जाता है और अब ये सभी लोग यहाँ फंस गए थे। अब एक Hunter दरवाजा खोलकर यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसके पास वाला स्टैचू अपनी कुल्हाड़ी से उस आदमी को काट देता है। डी रैंक का Hunter चुटकी में मारा गया तो उसके जैसे ई रैंक का क्या होगा। और ये स्टैचू तो बहुत पावरफुल है, मतलब ये कोई लो रैंक डंजन नहीं है। और इसका मतलब है जूही सच बोल रही थी। जिनवू फिर से अपने पीछे वाले स्टैचू को देखता है और वो भी जिंदा था। जिनवू इससे पहले भी काफी बुरी सिचुएशन में फंस चुका है। वो अपने।